आज हम बनाएंगे Bakraeid Speical beef dry boti. ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और अगर आप इस तरह से बीफ को बनाते हो ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा यूनिक सी रेसिपी मिल जाती है और खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची होती है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर पसंद आती हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग वीडियो देख लेते हो बट लाइक करना भूल जाते हो। तो यहाँ पर आपको तीन से चार बीफ के टुकड़े लेने हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर गोश्त कम या ज़्यादा ले सकते हो। मैंने यहाँ पर वन के जी बफेलो का मीट लिया है। आप यहाँ पर मटन का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन हम इसे बीफ के साथ बनाएंगे। और आपको सबसे पहले एक प्रेशर कुकर ले लेना है और जो बीफ के टुकड़े आप लेंगे इन्हें धोकर अच्छे से सुखा लेना है। उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे बनाने के लिए। तो एक प्रेशर कुकर में आपने यहाँ पर सारे के सारे टुकड़े इस तरह से रख लेने हैं और इसके बाद हम इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे। बहुत ही कम स्पाइसेस में और बहुत ही कम चीज़ों के इस्तेमाल से ये जो हमारी बीफ ड्राई बोटी है ये बन जाती है। आप इसे chatkara boti कहना चाहें तो वो भी कह सकते हैं, लेकिन ये थोड़ी सी डिफरेंट टाइप की रेसिपी है। इसमें हम थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटी चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर। साथ ही हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और इस सारी चीज़ों के डालने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने आधा ग्लास के करीब पानी को डाला है, क्योंकि जो ये मीट होता है ये अपना थोड़ा सा पानी छोड़ता है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में पानी आप ना डालें। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देते हैं फ्रेंड्स तो आपको इसे आगे जाके काफ़ी देर लग जाती है भूनने में। अब इसमें हम चार विसल लेंगे हाई फ्लेम पर और पच्चीस से तीस मिनट तक धीमी आंच पर इसे पकाएंगे, क्योंकि हमने बीफ का गोश्त लिया है तो ये गलने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लेता है। और आपको प्रेशर को खोल के थोड़ा देर इसे छोड़ देना है। जिस तरह मैंने यहाँ पर देखिए प्रेशर हमारी खुल चुकी है, थोड़ा सा इसे ठंडा होने दिया था और हमारा ये जो गोश्त है अच्छे से गल चुका है। आपको इसे बहुत ज़्यादा नहीं गलाना होता है, इतना गलाना होता है कि आप इसके अच्छे से पीसेस कट कर सकें। अब देखिए यहाँ पर जो हमारे ये बीफ के पीसेस हैं ये अच्छे से गल चुके हैं। इसे आप किसी भी चॉपिंग बोर्ड पर निकाल सकते हैं इस तरह से एक चाकू की हेल्प से, और इसे आप पूरी तरह से ठंडा हो जाने दें। उसके बाद ही आप इसके इस तरह से पीसेस कट करें। आपको इसे काटने के लिए कोई तेज अगर आप धार वाली चाकू लेंगे तभी इसके पीसेस अच्छे से कटेंगे। तो आप यहाँ पर सारे के सारे पीसेस इस तरह से काट लें जैसे कि मैंने यहाँ पर काटा है। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने बहुत शॉर्ट में वीडियो बनाई है। यहाँ पर अब इसमें हम थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे। यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई धनिया। इससे क्या होता है, बहुत ही अच्छा सा क्रंची सा फ्लेवर मिलता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। साथ ही हम इसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून, चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे वन टीस्पून। इससे इसका लुक काफ़ी अच्छा आता है। मैं यहाँ पर बहुत ही कम स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ, लेकिन हमारी जो ये बोटियाँ हैं बहुत टेस्टी बन के तैयार होंगी। साथ ही इसमें काला नमक डाला है और व्हाइट तिल हम इसमें ऐड करेंगे क्रंच के लिए। यहाँ पर मैं फूड कलर भी ऐड कर रही हूँ कलर के लिए। इससे काफ़ी अच्छा कलर आपको देखने को मिलता है बोटी के ऊपर। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे अराउंड वन टीस्पून के कॉर्नफ्लावर, यानी या आप इसमें कॉर्नस्टार्च भी डाल सकते हो, अगर आपके पास ना हो तो आप यहाँ पर चावल के आटे का इस्तेमाल भी बहुत आसानी से कर सकते हो। इन सारी चीज़ों के इस्तेमाल से हमारी जो बोटी है इसके ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग आ जाती है। और फ्रेंड्स, आपको इसे बहुत ही धीमे धीमे हल्के हल्के हाथों से मिक्स करना होता है, क्योंकि ये जो बोटियाँ होती हैं ये गली होती हैं, इसलिए इसके रेसे ना टूटें, इसलिए आपको हल्के हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करते जाना है। बस इतना पानी आपको डालना है। मैंने यहाँ पर एक चम्मच पानी ऐड किया था, जिससे हमारी बोटियों के ऊपर जो मसाले हमने ऐड किए हैं इसकी कोटिंग हो चुकी है। अब तेल को आपको अच्छे से प्रॉपर गर्म करना है, इसे आपको हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। कम आंच में अगर आप इसे फ्राई करते हो तो ये अंदर से तेल को ज़्यादा ऑब्जर्व कर लेती है, क्योंकि बोटियाँ अच्छे से पकी हुई हैं, हमें ऊपर के ही मसालों को पकाना है, इसलिए हाई फ्लेम पर आपको इन्हें पाँच से सात मिनट के लिए कुक करना होता है और आपकी ये जो बीफ ड्राई बोटी है यहाँ पे बन के तैयार हो जाती है। तो अभी देख सकते हैं हम इसे हाई फ्लेम पर इस तरह से कुक कर रहे हैं और जैसे ही तीन से चार मिनट होंगे उसके बाद हम इसे पलटना शुरू कर देंगे। इनके ऊपर बहुत ही जल्दी से प्यारा सा कलर आना शुरू हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें और बकरा ईद का टाइम है, आप इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर भी कर दें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत ही यूनिक तरह की रेसिपी है और इसे बनाना काफ़ी आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। आप इसे ग्रीन चटनी या फिर नॉर्मली ऐसे ही भी सर्व कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरी कुरकुरी बनती है। मैं इसमें लास्ट में थोड़ी सी हरी मिर्च और कड़ी पत्ता ऐड करूंगी, जिससे क्या होगा इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी मिलेगा और आपको थोड़ी सी मिर्च भी फ्राई करके इसके साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने बीफ ड्राई बोटी बना के कर ली है तैयार और आप देख सकते हैं इसका लुक कितनी परफेक्ट बनी है। खाने में बहुत ही करारी करारी बन के तैयार हुई है। आप भी अपने कुछ ऐसी रेसिपीज मेरे साथ शेयर कर सकते हैं जो आप बकरा ईद पर बनाते हो। मैं उस रेसिपी को आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी अगर आप मेरे साथ अपनी रेसिपी शेयर करते हो। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आपको कैसी लग रही है ये कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अब यहाँ पर हम बोटी को चेक करते हैं कि हमारी जो बोटी है कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके ऊपर बढ़िया सा क्रंच आ चुका है, अंदर से काफ़ी सॉफ्ट है, ऊपर से क्रंची है। तो आपकी ये नई तरह की बीफ ड्राई बोटी बन के तैयार है। एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा स्टार्टर में, पार्टी या दावत के टाइम पर बहुत पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आ गई हो तो लाइक कर दे, शेयर कर दे, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।